अगर बच्चे श्कूल जाएंगे निश्शी था कि उनको जो है पढ़ाई के बारे में जानकारी दी जाएगी पढ़ाई एक बारे में दूसरी चीज़ अगर आपके बच्चोओं को जो पिछड़े समाज के बच्चे हैं अगर इनको कहीं से किसी भी तरह की समस्या आ रही है मालेजी आपके पास फीस नहीं है देने के लिए या किसी भी व्यक्ति के पास मैं इस मंच के माध्यम से कहना चाहता हूं अपील करना चाहता हूं किसी भी बच्चे के पास अगर फीस नहीं है पढ़ने के लिए आप बच्चे के अडमिशन के लिए तो आप उसकी जानकारी हम को दीजिए हमारे मोश्ट कल्याट संस्थान के पदाधिकारियों को दीजे मोश्ट कल्याट संस्थान उनको जो भी फीस होगी वो फीस देने का काम करें पढ़ाई ही एक ऐसी चीज है जिनसे बच्चे चमक सकते हैं दुनिया में अपनी चमक बिखेर सकते हैं आप लोग बावत नाम सुने होंगे कभी उनको क्लास रूम से बाहर बैठाया जाता था लेकिन सिच्छा के दम पढ़ाई के दम पर सिंबल आप नालिख रहे हैं अंकि पास पास नहीं होता था या बेशते लेकिन मिसाइल में टैस को जो बब जिए जो दुषमन देस नने बजायर अगया है बन रहे हैं तर यह पढ़ाई के ताकत है कि स्लिए आप लोगों से हमारा यहीं बेशत और आज हम इसलिए इसलिए आपके पास आए हैं या आप लोग बच्चों के अपने जो है पहिया कामे करिए कि बच्चे ज्यादा ज्यादा बच्चों को सिच्छा के महत्त के बारे में बताइए बच्चों को पढ़ाई के बारे में बताइए कि बटिया हो बेटा हो आपकी पढ ना समाजी की स्टेटरस आपका है आपके पास सिर्फ पढ़ाई है पढ़ाई कि दम पर आगे जा सकते हो बच्चों को स्कूल कालेज में जहां भी पढ़ रहे हो जहां इनका अडमीसन हो आप चेक करिए आप आप जाईए वहां देखें आप बीच बीच में जाईए टीचर स लिये पूछे क्या हमारा बश्यार पने अइसको ऑं यह ‫ जानकारी लीजी आप और बच्चे के बारे में पता करिए बच्चे के आप कहीं आरो कोई दिक्कत हैं तो उसको आप पूरा करिए हम तो यहां तक कहेंगे že आप लोग अपने बच्चों के साथ साथ आपके गाव में छेत्र में आपके जो नाद बात हैं आपके जो नाद रिस्ते में हैं अगर उनका बच्चा कहिक पढ़ना चाहता है या पढ़ने की चुक है तो उसके लिए भी आप कापी किताब देने का स इस purity करना चाहता हूं किशी बीकी स्वह पास अगर फीष नहीं है पढ़ने के लिए आप उसकी जानकारी हमकोन हमें दोच कुछ circuit मोजश्ट कलैया कांचता संस्थान को जो भी फीष होगी भीष देने का काम बच्चे स्कूल जाते नहीं नाम इनका लिखा गया स्कूल में कालेज में नाम लिखा गया है लेकिन आपके प्राइमरी स्कूल में अभी आप उठाक देख लिए नाम वहां लिखा गया होगा लेकिन बच्चे वहां जाते नहीं घर वाले गारजियन भी नहीं कहते माबा आपको भी नहीं पता है कि सिछा का क्या माथ्टु है और ज़ूरी है स्कूल जाना पढ़ाई क्यों जरूरी है । में जो है उनको जाने के लिए फ्रेजित करिए बलकि ज्यादा अगर उना हो स्कूल कालेज में चेक करिए का आपका बच्चा पहुंच रहा है नहीं पहुंच रहा है उस वहां के क्लाश टीचर से वहां के प्रिस्पतार से इन लोगों से संपर्ख करिए और आपको पढ़ने पढ़ाने में बच्चों को स्कूल भेजने में कोई भी समस्य आ रही हो जिसे कभी कभी समस्य आती है या आपके पास फीस नहीं है आप जानते हों कि सरकारी कालेजों फीस बहुत कम लगती है सरकारी कालेज में योग टीचर बहुत कम लगती है सरकारी कालेज में ज्यादा तन्खाप आते हैं आयोक से चैन होके आता है उनका बड़ी बड़ी परिछाएं पास करके आते हैं तो उनके अंदर योगता कमी नहीं है लेकिन अब यह है कि जब बच्चे वहां जाएंगे तो पूछेंगे पढ़ेंगे तो अच्छी पढ़ाएं उनको आपको सरकारी स्कू झाल